नमस्कार मैं हूँ सृष्टी पांडे और आप देख रहे हैं आज की खबर उत्तर प्रदेश में विधान सभाग चुनाव नजदीक है ऐसे में सभी पार्टियां चुनाव में पर्चम लहराने के लिए जीतोड कोशिश कर रही है वहीं विपक्षी दल भी एक दूसरे पर निशानस साधने का कोई मौका नहीं छोड़ रही है हाल ही में समाजवादी पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष अखिलेश यादों ने बांदा में विजयरत यात्रा आयोजित किया था जहां उन्होंने योगी सरकार पर जोरदार हमला बोला अखिलेश यादों ने कोरणा काल में प्रवासी मजदूरों का मुद्दा उठाते हुए योगी सरकार पर जोरदार हमला बोला उन्होंने कहा कि हम सभी ने देखा है कि लोकडाउन लगाया गया था और कैसे प्रवासी मजदूर अपने घरों को पैदल चलने के लिए मजबूर हुए थे जहां कई सारी जाने भी गई थी अखिले शादों ने कहा कि योगी सरकार ने प्रवासी मजदूरों के लिए कोई काम नहीं किया क्योंकि इसका दर्ध सिर्फ वही समझ सकते हैं जिनके पास परिवार हो और जिनका कोई परिवार ही नहीं वो उनकी परवा क्यों करेगा अखिले शादों ने कोरोना काल और किसानों से लेकर युवाओं समेथ कई मुद्धों पर सरकार को घेरा उन्हेंने कहा कि जनसभा में 31 भीड ही UP में परिवर्तन का कारण बनेगी उन्हेंने कहा कि योगी सरकार ने जनता पर बुल्डोजर चलाया है और अब जनता सरकार पर बुल्डोजर चला के भाजपा को प्रदेश से भगाएगी आपको बटा दें कि इससे पहले CM योगी और PM मोधी भी बुन्देल खंड का दौरा कर चुके हैं और अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि क्या अखिलेश यादो बुन्देल खंड में BJP के अभेर दिखिले को धाने में काम्याब होंगे या नहीं ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रही है आज की खबर